लिकर चलते हैं अमेरिका की ओड जहां इलेक्शन का कैंपेन तेजी से चल रहा है। दुनों ही कैंडिडेट्स जन्रता को लुभाने के लिए अपनी पॉलिसीज और वादों के साथ धुआधार रेलिया कर रहे हैं। हिलरी क्लिंटिन लगातार दूसरी बार ओपिनियन पॉल में ट्रंप से आगे दिखाई दी हैं जिसे देखकर डोनल्ड ट्रंप परिशान नजर आ रहे हैं। तभी तो बर्जीनिया में रैली करते हुए ट्रंप के सुर बदले हुए नजर आए। अकसर कम्यूनिटी बेस्ट बाते करने वाले ट्रंप यहां इंक्लूसिव नेशन की बात कर रहे थे। अगर राष्ट की बात करते हुए नजर आए। डुनल्ड ट्रंप ने कहा कि वो अबराहेम लिंकंग के वक्त का सुहार्द देश में एक बार फिर से पैदा करना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ कि अफ्रिकन अमेरिकन समुदाय के लोग मुझे अपने वोट से नवाजें। मैं इस इलाके में अफ्रिकन-अमेरिकन समुदाय के पहुच को मानता हूँ जहां रिपबिकन पार्टि को अच्छा करना होगा और वो करेगी। अबरहन लिंकंग की पार्टि की जी-ो-पी है। और मैं चाहता हूँ कि हमारी पार्टी अफ्रिकन अमेरिकन वोटर्स की च्ट्वाइस पने, मैं पूरी तरह से एक देश चाहता हूँ और सम्लिक पार्टे है। बज़िया के रैली में डोनाल ट्रम्प ने कहा कि रेपब्लिकन पार्टी अबराहिम लंकन की पार्टी है और वो फिर से इस पार्टी को अफरीकी मूल की अमेरिकी लोगों से जोड़ना जाते हैं अब तक ट्रम्प मुस्लिमों और विदेशी लोगों की प्रतिक खास हमलावर रहे हैं लेकिन आप वो डैमोक्रेटिक पार्टी की इमिग्रेशन पॉलिसी के आलोचना करते हुए कह रहे थे कि रंग भेद उनकी दीती भी नहीं है डोनाल्ड ट्रम्प की इसी तरह की बात ये दिखा रही है कि ट्रम्प कैम्पेंड में पीछे ना चूट जाए इस मकसद से खुद को बदल रहे हैं या फिर हो सकता है कि ये ट्रम्प की नई कैम्पेंड टीम का कमाल हो जो उनकी इमेज को सुधारने में जुटी है International Disk, India 24-7